सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Yashu, mister Yashu hacker YouTube channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये मैंने ले लिया एक पीवीसी पाइप। अगर आपके पास कोई बिजली फिटिंग या पानी फिटिंग वाला पाइप हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो, वो भी यहाँ पर वर्क कर जाएगा। और इसकी मैंने लेंथ ले ली है बारह सेंटीमीटर, आप अपने हिसाब से इसकी लेंथ ले सकते हो। ये मैंने पेन ले लिए, आपके पास कोई ख़राब पेन हो वो यूज़ कर लेना। हमें इसके सिर्फ खोखे चाहिए, बाकी कुछ नहीं चाहिए। तो देख सकते हो मैंने इनको ओपन करके सिर्फ इनका ये जो बॉडी है वो वो ले आई, इनका ही हमें काम है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इनमें वायर डाल रहा हूँ, तो वायर आप थोड़े बड़े ले लेना। आप जब इसको बनाओगे तो पता चल जाएगा कि इतने बड़े आपको वायर लेने हैं, तो आप उस हिसाब से ले लोगे। और मैंने दोनों में अलग अलग वायर डाल लिए हैं। इनके बाद मैं ये दो नट बोल्ट यूज़ कर रहा हूँ ताकि मैं अपना नाइक्रोम वायर इनमें अटैच कर सकूँ। तो ये यूज़ करना ज़रूरी है। और इनके ऊपर अगर पॉलिश हो या पेंट हो तो आप वो पहले घिस लेना, जिससे हमारे वायर इन पे अच्छे से अटैच हो सके। और आप इस पर सोल्डरिंग कर सकते हो, लेकिन वो टूट सकती है, इसलिए मैं यहाँ पर देखो टेप लगा रहा हूँ इलेक्ट्रिसिटी में यूज होने वाली, तो ये यहाँ पर इनको जोड़े रखेगी। इसके बाद मैं इनमें फेविक्विक भी लगा दूंगा, जिससे ये और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। तो दोनों में आपको यही काम करना है। तो मैं फटाफट से इनको कर लेता हूँ। ये देख सकते हो दोनों में मैंने इलेक्ट्रिसिटी में यूज होने वाली वो टेप यूज कर ली है। और यहाँ पर आपको सिर्फ नट नट को फेविक्विक से चिपकाना है, क्योंकि बोल्ट को हमें बाद में टाइट भी करना है जब हम इसमें नाइक्रोम वायर कसेंगे जब। तो इनको आप इस तरीके से फिट कर लेना दोनों को, और अच्छे से फिट कर लेना। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। मैं ऐसी वीडियो हर एक दो दिन में लाता रहता हूँ। तो ये देखिए दोनों को मैंने कर लिया है। अब मैं इस पर निशान लगा रहा हूँ, ये दो निशान मैं लगा रहा हूँ। यहाँ पर आपको होल करने और एक पीछे की साइड में बड़ा होल आपको करना है। इनमें से आपको वायर निकालने, तो आप थोड़ा बड़ा होल कर लेना ताकि आपको बाद में दिक्कत ना आए। तो इस इस तरह से मैं इजीली होल कर लें, पीवीसी है आसानी से इसमें होल हो जाते हैं। तो मैंने तीन होल इसमें कर लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अलग-अलग दोनों में ये डाल लेने हैं इसके वायर, और नीचे की साइड से इन वायर को निकाल लेना है दोनों के। तो इस तरीके से मैं इसको डालकर यहाँ से निकाल लूँगा। तो आप देख सकते हो मैंने इसको पूरे को डाल लिया है, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो नीचे की साइड से आपको इनको निकाल लेना है, क्योंकि नीचे की साइड जब हम हैंडल बनाएंगे तो वहाँ पर हमारा ये वायर काम आ जाएगा और हम यहाँ से इसको सप्लाई दे सकेंगे। तो इसे ही मैं इन दोनों को कर लूँगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो दोनों को मैंने यहाँ पर निकाल लिया है।
फ्रेंड्स हमारा इतना वर्क कंप्लीट हो चुका है, तो अब इनको हम चिपका सकते हैं। तो यहाँ से आप इनको फेविक्विक से चिपका लेना। फ्रेंड्स अच्छे से चिपकाना क्योंकि यहाँ पर थोड़ा जोर पड़ेगा तो ये यहाँ से निकल सकते हैं। तो ये मैंने दोनों को अच्छे से चिपका लिया और इन पर मिट्टी डाल देना और इनको बिल्कुल सीधे चिपकाना ताकि ये अच्छे से अपना वर्क कर पाएँ। तो देख सकते हैं इन पर मैंने मिट्टी डालकर इनको और ज़्यादा हार्ड कर लिया है। इसके बाद मैंने एक और पीवीसी पाइप का ये कट कर लिया है पीस और यहाँ पर मैं इसका हैंडल बनाऊंगा। फ्रेंड्स ये मैं एक स्विच यूज कर रहा हूँ, ये एक ही बार प्रेस करने पर काम करता है और ये आप किसी भी लेज़र लाइट में से निकाल सकते हो, उसमें ईजिली मिल जाएगा। तो मैंने इस पर एक बड़ा सा होल कर लिया ताकि मैं इसमें से ये वायर निकाल सकूं, क्योंकि यहाँ पर हमें अपना स्विच लगाना है ताकि ये हम ऑन ऑफ कर सकें। तो देख सकते हो इसी तरीके से मैं एक और वायर ले रहा हूँ अलग से, क्योंकि हमारे स्विच में दो पॉइंट है तो दोनों पर हमें कनेक्ट करना है। तो ये एक और वायर आप इसमें से निकाल लेना। तो फ्रेंड्स अब मैं इनको चिपका रहा हूँ क्योंकि ये अब हैंडल का काम कंप्लीट हो चुका है। तो बस यहाँ पर इसको चिपका चिपका रहा हूँ मैं, फेविक्विक की मदद से ये इजीली चिपक जाएंगे। और यहाँ पर बचे हुए वायर को कट कर लेना ताकि हम अपना स्विच इसमें ईजिली ऐड कर सकें। तो स्विच आप देख सकते हो किस टाइप से ऐड करने हैं आपको। इस इस स्विच के है ना थोड़ा अलग ही कनेक्शन, तो आप ज़रा गौर से देख लेना किस टाइप से मैं इसको ऐड कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट को मैंने फोर्थ पॉइंट से ऐड किया है, ये इसी टाइप से वर्क करता है। तो इस तरीके से आप इसको कर लेना और बाकी बचे हुए वायर को अंदर की साइड डाल देना और यहाँ पर इनको चिपका लेना। फ्रेंड्स मैंने थोड़े वायर बाहर रख लिए हैं क्योंकि इनके ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा हल्के हैं और ये ईजिली टूट जाएंगे अगर ज़्यादा इनको हम अंदर डालने की कोशिश करेंगे। तो ये मैंने बाहर ही लगा लिए ताकि ये टूटने से बच जाएं और यहाँ पर आप इनको ईजिली चिपका लेना। इसके बाद फ्रेंड्स ये मैं पीवीसी टेप है ये यूज कर रहा हूँ ताकि ये उखड़े ना और इसको थोड़ा लुक भी मिल जाएगा। यहाँ पर रहने दीजिए, लगा लेना। और इस टाइप से मैंने दोनों साइड में लगा लिया है और अब ये और ज़्यादा मजबूत हो गया है। और यहाँ से यहाँ से ये थोड़ा खाली है तो इनको आपको बंद कर लेना है। ये मैंने पीवीसी पाइप को थोड़ा गर्म करके उसको फ्लैट कर लिया है। और फ्रेंड्स मैं यहाँ पर निशान लगा रहा हूँ ताकि मैं इनको कट करके यहाँ से इनको बंद कर सकूँ और ये ज़्यादा अच्छे लगेंगे फिर। तो इस तरीके से मैं निशान करके कट कर लिए दोनों को और यहाँ पर आपको ईजिली चिपका लेना है। और फ्रेंड्स वीडियो अभी तक लाइक नहीं की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। तो ये मैं नाइक्रोम वायर यूज़ कर रहा हूँ, ये आप किसी पुरानी soldring iron हो उसमें से निकाल लेना। या आपको यूट्यूब पर बहुत ऐसी वीडियो मिल जाएंगी जहाँ से आपको बताया है कि कहाँ कहाँ से आप नाइक्रोम वायर निकाल सकते हो, आपके घर में ही ये ईजिली मिल जाएगा काफ़ी जगहों पे से। तो यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ, तो देख सकते हो इस तरीके से आपको थोड़ा सा घुमा कर लगा लेना है ताकि ये यहाँ से निकले ना, और इसको टाइट कर लेना है। और दूसरे वाले में भी आपको बिल्कुल टाइट लगाना है, बिल्कुल भी ढीला नहीं लगाना है, नहीं तो ये अच्छे से वर्क नहीं कर पाएगा। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इसके कनेक्शन पर आते हैं।
तो देख सकते हो काफ़ी अच्छा ही लग रहा है। तो नीचे साइड पे अभी खाली है, तो यहाँ से मैं एक यूएसबी केबल यूज कर रहा हूँ और फाइव फाइव वोल्ट के चार्जर से मैं इसको चलाने वाला हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने इसके एक ढक्कन टाइप में बना लिया ताकि नीचे से भी ये बंद हो जाए और ये खुले ना बार बार। तो नाइक्रोम वायर का प्लस माइनस नहीं होता है, तो आप कोई सा भी वायर किसी में भी ऐड कर सकते हो, ये वर्क हमारा कर जाएगा। और फ्रेंड्स आप इसको रिचार्जेबल भी बना सकते हो ताकि ये पोर्टेबल हो जाए और आप कहीं पर भी इसको लेकर जा सको। फ़िलहाल मैंने, मेरे पास ये थी तो मैंने बना दिया। आप इसको रिचार्जेबल बना सकते हो किसी मोबाइल की बैटरी या लिथियम आयन बैटरी जो भी आपके पास हो उससे आप ईजिली बना सकते हो। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है और मैंने इसके ऊपर टेप लगा दिया ताकि अंदर शॉर्ट सर्किट ना हो। और फ्रेंड्स मैं यहाँ पर भी टेप लगा रहा हूँ ताकि जब हम इसको खींचे तो हमारे वायर यहाँ से निकल के टूट सकते हैं। तो यहाँ पर लगाने से ये हमारा जो कैप है यहाँ पर टाइट हो गया है और ये वायर को नहीं निकलने देगा बाहर। तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हो और इनको आप भीतर डाल के यहाँ से इसको चिपका लेना। तो देख सकते हो यहाँ पर आप फेविक्विक से ईजिली चिपका सकते हो और हमारे ये कंप्लीट हो चुका है। बस इसकी टेस्टिंग बाकी है, तो आप इसकी टेस्टिंग भी कर लेते हैं। तो इसके चलाने के लिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। इसमें मैंने पाँच वोल्ट का चार्जर यूज़ कर रहा था और ये मैंने खुद ही बनाया था इलेक्ट्रिक बॉक्स। आप चाहें तो इसकी वीडियो देख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने इसको बता बनाया था। और फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा ये वर्क करता है, तो इसकी टेस्टिंग करके देख लेते हैं कि किस टाइप से वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो अब मैं इसको कट कर रहा हूँ, लेकिन फ्रेंड्स ये थोड़ा कम काम कर रहा है क्योंकि शायद पाँच वोल्ट के चार्जर से इतना हीट नहीं हो पा रहा है जितना इसको होना चाहिए। तो आप इसकी जगह ये यूज़ ना करके किसी नाइन वोल्ट की बैटरी या बारह वोल्ट से इसको चलाना, तो उसमें ये और ज़्यादा अच्छा वर्क करेगा। तो आप देख सकते हो किस टाइप से ये कट कर रहा है और इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हो कि कितना अच्छा इसने कट किया है। और फ्रेंड्स आप इसको रिचार्जेबल बनाना क्योंकि बैटरी में ज़्यादा एम्पियर होते हैं चार्जर से और, और उसमें काफ़ी ज़्यादा एम एच भी होते हैं, तो उससे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा वर्क करेगा। तो आप इसको रिचार्जेबल बना लेना। और ये देख सकते हो कि इस टाइप से हमारा वर्क करता है और डिज़ाइन आप देख सकते हो, इसी टाइप से आप बनाना चाहो तो बना सकते हो। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन मैंने बनाया है और काफ़ी अच्छा ये काम भी कर रहा है। तो थोड़ा कम काम कर रहा है पाँच वोल्ट के चार्जर से, लेकिन आपका काम हो जाएगा। और आप चाहें तो इसको रिचार्जेबल बना लेना। और फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल ऑल पर प्रेस कर लेना और वीडियो को शेयर कर देना। Thanks you, bye bye.